रेड फोर्ट रेड फोर्ट भी एक Indo Islamic architecture का एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है। रेड फोर्ट आप लोगों ने देखा होगा या चित्र में देखा या कभी कोई आप लोगों ने बहुत सारे लोग हो सकते हैं कि आप जाके भी देख देख चुके हैं। ये जो गुंबद होता है ना, गुंबद होने से ही आपको पता लगेगा कि ये Indo Islamic architecture का एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है। तो रेड फोर्ट के बारे में अगर हम बात करें तो रेड फोर्ट तो नाम से ही पता लगता है कि रेड फोर्ट, रेड कलर का फोर्ट, लाल रंग का फोर्ट। फोर्ट का मतलब है वहां पे राजा रहते थे और इसमें इसमें कार चारों तरफ से ये जो नाला बनाए थे, जो जिसको क्रॉस करके वहां पे जाना पॉसिबल ही नहीं था उस समय पे, क्योंकि पानी उसमें भरपूर रहता था और इतना डीप था किसी को पता ही नहीं लगता, लगता था, क्योंकि उसमें अगर नाले में जाएंगे कोई शत्रु अगर आक्रमण करते थे वो नाले में जाएंगे तो डूब जाएंगे, मतलब साइंटिफिकली वे में बनाते थे तो जाके उसमें उसको कोई खराब ना कर दे, कोई शत्रु आके खराब कर देंगे, इस तरह की कोई भी चीजें नहीं है। चारों तरफ से इसकी सेफ्टी बनाने के लिए उस समय के राजाओं ने, बादशाहों ने कितनी सुंदर तरीके से हर एक चीज का डिजाइन बनाए थे, हर एक चीज को सुंदर, सिर्फ यही नहीं कि इसको सेफ्टी, इसकी सेफ्टी, इसकी सुंदरता का भी हम जितनी भी बात करें उतना ही कम है। अंदर दीवानी आम, दीवानी खास, हर जगह पे सुंदर तरीके से रानी महल, राजा, राजा जहां पे रहते थे, राजा का जगह, हर जगह पर हम बहुत ही सुंदर तरीके से बनाए थे। और ये देखिए दूसरा चित्र है रेड फोर्ट का। तो लाल किले के बारे में हम जानें, लाल किला पुरानी दिल्ली का एक ऐतिहासिक किला है। बादशाह शाहजहां ने 12वीं मई 1638 को लाल किले का निर्माण का काम शुरू किया, जब उन्होंने अपने राजधानी को आगरा से दिल्ली स्थानांतरित करने का फैसला किया था। मूल रूप से लाल और सफेद इसके डिजाइन का श्रेय वास्तुकार उस्ताद अहमद लाहौरी को दिया जाता है, जिन्होंने ताजमहल का निर्माण भी किया था। किला शाहजहां के अधीन मुगल वास्तुकला में शिखर का प्रतिनिधित्व करता है और भारतीय परंपराओं के साथ फारसी महल वास्तुकला को जोड़ता है। इसके खंभों और दीवारों को सोने की चित्र और कोरल जैसे कीमती पत्थर के जोड़े हुए काम के काम से सजाया गया था। ऊपर से नीचे तक संगमरमर से बने सुंदर आयताकार मंडप का पृथ्वी पर कभी भी कोई प्रतिद्वंदी नहीं था।
रेड फोर्ट का रात रात का समय पे रेड फोर्ट को अगर देखेंगे तो बहुत सुंदर लगता है। इस तरह से रेड फोर्ट को सजा सजाया जाता है। रात को अगर देखेंगे तो दिन में देखो, रात में देखो, मैंने इसीलिए ऐसी चित्र आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। दिन में भी आपको जैसे लगेगा, रात को भी इसकी चित्र उतना ही सुंदर लगेगा जितना दिन में लगता है। और रात को भी इसकी कलर को आपको पूरी अच्छी तरह से पता चल जाएगा। विश्व विरासत सम्मेलन लाल किले को मुगल रचनात्मक के चमत्कार, चरमोत्कर्ष का प्रतिनिधित्व करने का रूप में दर्शाता है। किला स्थानीय परंपरा के साथ इस्लामी महल संरचना को संश्लेषित करता है, जिसके परिणाम स्वरूप फारसी, तैमूरिद और हिंदू वास्तुकला का संगम होता है। किले ने भारतीय उपमहाद्वीप के बाद की इमारतों और उद्यानों के लिए एक प्रेरणा के रूप में कार्य किया, जो नदी के किनारे शहर के तरफ़ 33 मीटर तक है। किला उष्टकोणीय है, जिसका उत्तर दक्षिण अक्ष पूर्व पश्चिम से अधिक लंबा है। तो संगमरमर फूलों की सजावट और किले की दोहरे गुंबद बाद में मुगल वास्तुकला के उदाहरण है या उच्च स्तर के अलंकरण को प्रदर्शित करता है और कोहिनूर हीरा कथित के तौर पर साजा साज सज्जा का हिस्सा था। किला को कलाकृति फारसी, यूरोपीय और भारतीय कला को संश्लेषण करती है, जिसके परिणाम स्वरूप एक अनूठी शाहजहानी शैली है जो रूप, अभिव्यक्ति और रंग में समृद्ध है। लाल किला भारत के भवन परिसरों में से एक है, जो इतिहास और इसकी किला को लंबी अवधि को समेटे हुए उन्नीस में राष्ट्रीय महत्व के स्मारक रूप में इसके स्मरणो स्मरणोत्सव से पहले ही इसे भावी पीढ़ी के लिए संरक्षित करने के प्रयास किए गए थे। लाहौरी गेट लाहौरी गेट लाल किले का मुख्य द्वार है। औरंगज़ेब की शाहजहां के दौरान एक बर्बिकन को जोड़कर द्वार की सुंदरता को बदल दिया गया था, जिसे शाहजहां ने एक सुंदर महिला की चेहरे पर घूंघट के रूप में वर्णित किया था। What is the difference between Indian and Islamic style of architecture? क्या डिफरेंस दोनों में? भारतीय वास्तुकला भारतीय वास्तुकला सदियों से विकसित हुई थी, जिसे तीन अलग अलग चरणों में विभाजित किया जा सकता है। प्राचीन वास्तुकला, मध्यकालीन वास्तुकला, आधुनिक वास्तुकला। वास्तुकला की शैली ने केवल धर्म और संस्कृति से प्रभावित होती थी, बल्कि भौगोलिक, जलवायु, जातीय ऐतिहासिक और भाषाई मिश्रण से भी प्रभावित होती है। इस्लामिक वास्तुकला क्या है? इस्लामिक वास्तुकला रोमन, विजंटिन, बाइजांटिन, फारसी, मेसोपोटामिया वास्तुकला और भारतीय वास्तुकला जैसे कई स्थापत्य शैली का समावेश है इस्लामिक वास्तुकला में। भारतीय स्थापत्य शैली की मुख्य विशेषताएँ क्या थी? यह देश के विभिन्न भागों और क्षेत्र में विभिन्न युगों से, युगों में विकसित हुआ। इस लोकप्रिय रूप से ट्रेविट स्टाइल के रूप में जाना जाता है। मंदिर को जीवित प्राणियों की छवियों से सजाया गया था। शुभ कला के तहत पदम, चक्र, स्वास्तिक और कलश आदि का प्रतिनिधित्व किया गया। वास्तुकला की इमारतों का पता दुनिया की पहले शहरी सभ्यता यानी सिंधु घाटी सभ्यता से लगाया जा सकता है, जो अपने नगर नियोजन और इंजीनियरिंग कौशल के लिए जानी जाती है। रॉक कट गुफाएँ, मंदिर, जलाशय, महल और किला प्रमुख स्थापत्य प्रकार है। भारतीय मंदिर वास्तुकला की तीन शैलियाँ है, नगर शैली, विसरा शैली, द्राविड़ शैली। इसमें क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर तत्व से भी कोष्ठ का उपयोग करके संयुक्त थे। विभिन्न भागों में निर्माण की विशिष्ट स्थापत्य शैली भौगोलिक, जलवायु, जातीय, नस्लीय, ऐतिहासिक और भाषाई विशेष विशेषताओं का परिणाम थी। इसमें पिरामिडानुमा आकार की केंद्रीय विमाना और साथ ही छत्ते का आकार की घुमादार शिखर है। और इस्लामिक शैली वास्तुकला की मुख्य विशेषताएँ क्या है? यह इस्लाम के आगमन के बाद विकसित हुआ, लेकिन रोमन, बैजांटिक, फारसी, मेसोपोटामियन वास्तुकला से प्रभावित था, इसीलिए इसे मेहराब स्टाइल के नाम से जाना जाता है। इस्लाम से जीवित प्राणियों का प्रतिनिधित्व निषिद्ध है। तो भारत इस्लामी वास्तुकला में सुलेख और ज्यामितीय डिजाइनों पर आधारित था। मस्जिद, मकबरा, महल और किला प्रमुख वास्तुशिल्प प्रकार है। इस्लामी वास्तुकला की तीन शैलियाँ हैं, ग्रीको रोमन परंपरा, पूर्वी परंपरा, मेसोपोटामिया और फारस। भारतीय शैलियाँ, यह इस्लामी, फारसी और भारतीय शैलियों का एक अनूठा मिश्रण है। मेहराब, मेहराबों मेहराबों और गुंबदों आदि से रिक्त स्थानों की पूर्ति की जाती है।
इस वास्तुकला में वास्तुशिल्प अभिव्यक्ति, आंतरिक सजावट, आँगन और ज्यामिति और डिज़ाइन पर केंद्रित है। जो आपने देखा होगा सारी वास्तुकला में इस तरह से ज्यामिति और डिज़ाइन पर ये केंद्रित है। सारी डिज़ाइन आप देखोगे, सारी वास्तुकलाएँ आप देखोगे तो ज्यामितिक डिज़ाइन पर ये केंद्रित है। After studying the historical monument as given in the lesson, you might have concluded that the history of medieval India is full of so many ups and downs on account of which a lot of cultural interaction took place, which creates a large panoramic picture in front of us. In the history of architectural art of India during medieval period, the construction of mihrabs, domes and the mixtures of cementing uh, mortars are the gift of Turkish uh, techniques. We can stimulate uh, simultaneously very well see the swastika symbol, bell-shaped forms, lotus carving and kalash, earthen pottery used as decorative motifs, which are purely Indian and their style of form gifted to the Indo-Islamic architecture. Many tombs, mihrabs and maqbaras were constructed and their surroundings were developed into beautiful decorative parks, gardens, but special attention was laid on the strength of the building during construction time. So, learner, आशा है आपको ये लेसन कैसा लगा या आपको और भी कुछ जानना है इस ये इसके बारे में आप हमें ज़रूर बताएँगे।